Radhe Radhe दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ parad shivling के विषय में एक और वीडियो, और मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के बाद parad shivling से संबंधित आप लोगों के ज़्यादातर डाउट क्लियर हो जाएंगे। मगर फिर भी अगर कोई ऐसा डाउट रह जाता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। पारे के विषय में बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं अलग अलग प्रकार की। किसी का ये कहना है कि पारा पारा जो है हाथ को काला करता है तो असली है, नहीं करता है। कोई कहता है कि नहीं करता है तो असली है। कोई कहता है कि धूप में रखने से वो सुनहरा हो जाता है। और बहुत प्रकार की ये भ्रांतियाँ हैं अलग अलग प्रकार की। जबकि शास्त्रों में कुछ इस तरह की बातें भी सुनने को मिलती हैं कि पारद का जो जल है आप उसको ग्रहण करते हैं तो उससे बहुत सारी प्रकार की बीमारियां हो जाती हैं। मगर जो भी लोग parad shivling सेल करते हैं मार्केट में, किसी भी जगह पे आप देखेंगे, वो कहते हैं कि पारद के शिवलिंग का जो जल है वो आपको नहीं पीना चाहिए, वो दूषित होता है, या कुछ कई प्रकार की भ्रांतियां हैं। तो आज हम कोशिश करेंगे आपको उस सारी समस्याओं से कुछ समाधान आपको मिल सके। ये तीन प्रकार के parad shivling हैं, ये तीन अलग अलग प्रकार हैं जो मैं मेटलिस्टिक टाइप में बता रहा हूँ कि उनका जो कंपोजिशन है उसके बेसिस पे। ये सबसे पहली क्वालिटी है जो parad shivling की है। अब लोग उसको कुछ भी कहें, हम आपको वो बताएंगे जो हमें इसके बारे में सच जो पता है। इसमें थर्टी टू फोर्टी परसेंट पारा रहता है। अब थर्टी टू फोर्टी परसेंट पारा रहता है, बाकी चीज़ें क्या रहती हैं? बाकी चीज़ें अन्य कई सारे केमिकल्स हैं जिससे इसको सॉलिडिफाई किया जाता है। ज़्यादातर कॉपर सल्फेट या नीला थोथा जिसे आप बोलते हैं, उससे इसको सॉलिडिफाई करते हैं। पारा ये असली ही है, ये parad shivling ही है असली, मगर जो परसेंटेज है इसमें वो कम है, थर्टी टू फोर्टी परसेंट इसमें पारे की परसेंटेज है, mercury की जो परसेंटेज है। इसकी पहचान एक ये भी है कि हाथ को ये काला छोड़ रहा है, कालिक कर रहा है। कालिक करने का मतलब ये नहीं है कि पारा नहीं है वो, कालिक करने का मतलब ये है कि पारा तो उसमें है मगर वो शुद्ध नहीं है, उसमें लेड की मात्रा है जिस वजह से वो शुद्ध नहीं है। मतलब कोई कहे कि parad shivling नहीं है, बिल्कुल है, parad shivling है ये, मगर इसमें लेड की मात्रा ज़्यादा है, पारद की मात्रा कम है, ये इसका मतलब है। और आप इसका कलर अगर आप देखेंगे ढंग से तो इसका कलर कुछ ऐसा है कि जिसमें कुछ आपको रिफ्लेक्शंस नहीं दिखेंगे ज़्यादा। अपने आप में इसका जो कलर है इस तरह का है, नॉन शाइनी जैसा है ये। अगर मैं आपको आसपास की चीज़ें इसमें नज़र नहीं आएंगी आप है ना, ये आप देखेंगे तो। दूसरा parad shivling जो इस प्रकार का है, इसको आप अगर मटेरियल को देखो, ये पहले के कंपैरेटिव थोड़ा सा ज़्यादा चमकीला है। इसका जो कलर है वो शीशे जैसा थोड़ा सा है, लेकिन कालक ये भी छोड़ता है, उसके मुकाबले कम छोड़ता है क्योंकि इसमें लेड की मात्रा उससे कम है और इसमें पारे की परसेंटेज जो है वो ज़्यादा है। अगर आप देखो नीचे से देखोगे दोनों को तो आप देखेंगे सरफेस का फ़र्क। मैं उम्मीद लगाता हूँ आपको कैमरे में ये सब दिख रहा होगा।
मैं कोशिश करता हूँ। फ़र्क आप देखिए, यहाँ देखिए, चमक में फ़र्क आपको महसूस होगा। तो ये जो है, ये भी parad shivling है, मगर इसमें जो पारे की परसेंटेज है वो क्या है, वो 50 टू 60% है, या किसी किसी में 60 से ज़्यादा भी हो सकती है, लेकिन मेजॉरिटी 50 टू 60% ही है। ये जो parad shivling हो सकता है ये 50 टू 60% पारा है इसमें, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं असली parad shivling के बारे में। अब ये असली parad shivling कैसा है वो मैं आपको एक शिवलिंग दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि ये इसकी जो शेप आप देखेंगे वो बिल्कुल भी डेफिनेट नहीं है। मैं थोड़ा हाथ साफ़ कर लूँ, नहीं तो उसमें दूषित होने का कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए। एक मिनट रुकिए आप। इस parad shivling को अगर आप देखेंगे, जो सबसे छोटे वाला parad shivling है, ये parad shivling जो है कुछ अलग ही प्रकार का है। इसकी शेप भी सही नहीं है, है ना, मगर ये एक असली parad shivling है। मेरे हाथ इस समय साफ़ है, अगर मैं इसको रब भी करूँगा तो ये किस पे कालिक नहीं देगा। अगर मैं देखो यहाँ, ये तो मेरा हाथ पहले से ही काला है, इसको मैं रगड़ूंगा ऐसे तो ये कालक नहीं देगा, क्योंकि जो पारा इसमें है वो शुद्ध हो चुका है पूरा। पारा सब में ही है, मगर इसमें पारे की परसेंटेज 80% से ज़्यादा है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात जिससे आप ये जान सकते हैं कि क्या ये सही है और ये ऐसी शेप में क्यों है, पारे को पहले शुद्ध किया जाता है। शुद्ध करने के बाद ही उस शुद्ध करने में अलग-अलग प्रकार के उसमें दोष होते हैं, वंग दोष होता है, नाग दोष, बहुत सारे दोष होते हैं। इस पर हमने एक पुस्तक भी लिखी है, जल्दी ही हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस पुस्तक को भी डाल देंगे, आप उस पुस्तक को से भी आप सारी चीज़ें जान सकेंगे। तो उन दोषों को दूर करा जाता है। दोष दूर करने के बाद इनको स्थायी करने के लिए इसमें अलग-अलग प्रकार की भस्म का प्रयोग किया जाता है। इस पारे को जो शिवलिंग को बनाने में जो भस्म का प्रयोग किया गया है वो चांदी की भस्म का, रजत भस्म का प्रयोग किया गया है। तो रजत भस्म के प्रयोग से इसको हमने जमाया है। इसमें स्वर्ण भस्म का प्रयोग भी किया जा सकता है, मगर उसकी कॉस्टिंग फिर उस हिसाब से बढ़ जाएगी। इसको हीरा भस्म से भी आप जमा सकते हैं, मगर उसकी कॉस्टिंग और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये कि इसको कैसे जाने कि ये असली है कि नहीं है। आप अगर पुराने शास्त्रों में देखेंगे तो पारद के जल से, पारद के शिवलिंग के जल से बहुत सारे प्रकार की व्याधियाँ, बीमारियाँ ठीक होती हैं। आप जिनसे भी parad shivling लें, आप उनसे पूछें कि क्या इसका जल पीने योग्य है, वो मना कर देंगे। लेकिन हम आपको बताना चाहेंगे, इस शिवलिंग से आप जो जल प्रवाहित करेंगे, जो जल अभिषेक आप करेंगे, आप उस जल को पी भी सकते हैं, कोई भी उसका नुकसान नहीं होगा। क्योंकि parad shivling तो ये सभी हैं, मगर इसका जो parad shivling का जो पारा यूज़ हुआ है वो हमने क्या किया, पूरा शुद्ध हो चुका है। ये शुद्ध होने के बाद पारा ऐसा है। और इसकी शेप क्यों नहीं है ऐसी, क्योंकि इसको हाथ से बनाया गया है। तो क्यों हमने इसको अन्य तरह से नहीं बना पाए, जैसे हमने और शिवलिंग है ये क्यों नहीं बना पाए? तो ये सभी के सभी कैसे बने हैं? ये metal का mold है। उस metal के mold में सारी चीज़ को डाल दिया, जम सही से दबा दिया तो वो शेप बन के आ गया। लेकिन अगर इसके साथ भी हम ये प्रक्रिया करेंगे तो पारा होता है बहुत चंचल और बहुत रिएक्टिव होता है। तो जिस भी शेप में आप इसको या जिस भी metal के साथ में संपर्क में आप इसको लेके आएंगे, वापस से ये उसका दोष लेकर के दूषित हो जाएगा। तो जो इतनी मेहनत हमने इसको की है, ये दस संस्कार के द्वारा बना हुआ पारा है। वो जो मैं बुक आपको बता रहा हूँ उसमें दस संस्कार के बारे में आपको पूरा वर्णन मिलेगा। ये अभी अभी बन के आया है इसलिए थोड़ा ऐसा दिख रहा है, कुछ दिनों बाद इसका थोड़ा कलर जो है डल जैसा हो जाएगा, मगर ठोस बिल्कुल हो जाएगा। ये अभी अभी बना है इस वजह से थोड़ा सा जो इसका कलर है ज़्यादा शाइन है, हल्की शाइन इसकी कम हो जाएगी, मगर आप वापस से शाइन को इसके बढ़ा भी सकते हैं। लेकिन ये इस इसको इससे आप बड़े इससे आप जो जल चढ़ाएंगे, दूध भी चढ़ाएँ, आप वो सब पी सकते हैं, कोई भी इसमें नुकसान नहीं होगा। इसमें जो आप देखते हैं ये जो क्या है, ये लेड होने की वजह से, वो लेड, बहुत सारे लोग तो ये भी एडवाइस करते हैं कि इन parad shivling को छूने के बाद आपको अपने हाथों को धोना भी चाहिए, क्योंकि उसमें लेड की मात्रा होती है। और कोई इसमें इस तरह की प्रॉपर्टी नहीं होती कि आप इसको धूप में रखोगे तो ये गोल्डन हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता ये, है ना। ये चांदी खाता है, सोना खाता है, बिल्कुल ये चांदी खाता है मगर कम खाता है। क्यों? क्योंकि इसको जो जमाने के लिए जो यूज़ किया गया है वो करी गई है रजत भस्म, यानी कि चांदी की भस्म। चांदी की भस्म से ही इसको जमा दिया गया है, तो चांदी तो इसने ऑलरेडी काफ़ी खा ली है, तो सेचुरेट हो गया है, संतृप्त हो गया है। संतृप्त का मतलब आप में से बहुत सारे लोग जानते ही हैं कि एक लिमिट ऐसी आ जाती है जब भूख शांत हो गई इसकी चांदी की, मगर क्या ये सोना खाएगा? बिल्कुल खाएगा। अगर हमने इसको सोने से जमाया होता तो ये चांदी भस्म आसानी से खाता, सोना भस्म नहीं खा पाता। तो ये हम ऐसे पारे को जो चांदी और सोना खाता है, ऐसे पारे को हम भूखा पारा बोलते हैं कि अभी ये पारा जो है ये चांदी के रूप में भूखा नहीं हुआ, क्योंकि चांदी से इसकी भूख शांत हो गई है। सोना खा सकता है ये, है ना, सोना ये खा सकेगा, लेकिन जैसे जैसे पहली बार में जितना खाएगा दूसरी बार में कम खाएगा, तीसरी बार में और कम खाएगा, और ऐसे ऐसे करते जब इसकी भूख शांत हो जाएगी तो कम खाएगा। तो हैं ये सब parad shivling ही, मगर फ़र्क क्या है, परसेंटेज का फ़र्क है। और अगर आप सबसे शुद्ध parad shivling की बात करें तो वो यही है, पर ये हाथ से बनता है और इसको बनाने में भी समय लगता है। ये तो मार्केट में मिल जाते हैं, ये मतलब कई जगह पर मिल जाएंगे, लेकिन ये जो शिवलिंग है ये आपको ऐसे नहीं मिल पाएगा, आपको इसके लिए सही लोग ढूंढने पड़ेंगे जो ये parad shivling बनाते हैं। तो ये हाथ से निर्मित है, इसी वजह से ये इस तरह की शेप इसमें आई है, ठीक है ना। तो ये असली parad shivling जो है वो कुछ इस प्रकार का होगा, क्योंकि इसको सांचा भी नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि सांचा ज़्यादातर किसी metal का ही होगा, तो उस metal का भी इसमें दोष ना आ जाए, इसलिए इसको हाथ से ही बांधा जाता है। और इस तरह के जो parad shivling है, ये parad shivling भी मतलब हैं parad shivling ही, मगर इनमें फ़र्क क्या है, परसेंटेज का फ़र्क है।
तो ये आपको मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको कुछ क्लैरिटी मिली होगी। फिर भी आपको किसी प्रकार का डाउट है तो आप वीडियो में नीचे कमेंट कर सकते हैं। आपको उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपके कुछ डाउट्स जो हैं parad shivling के विषय में वो कुछ दूर हुए होंगे। धन्यवाद। Radhe Radhe.